देखो ये क्वेश्चन करना है, क्या है देखो, 5 girls and 10 boys sit in a row having 15 chair numbered from 1 to 15। मतलब ये 15 बच्चे हैं, 5 गर्ल्स हैं, 10 बॉयज हैं, एक रो में बैठे हैं। देखो 1 से लेकर 15 तक टोटल सीटें हैं। Find probability that end seat, देखो 1 से लेकर 15 तक सीटें हैं, सी वन है, सी टू है, सी थ्री है, है ना, ये 15 तक चेयर है। इन 15 चेयर पर 10 बॉयज एंड 5 गर्ल्स बैठे हुए हैं, ठीक है। Find probability that end seats are occupy by 2 girls. इस बात की PROBABILITY बताइए कि एंड सीट्स पर 2 गर्ल बैठेंगी, है ना। And between any 2 girls an odd number of boys sit, है ना। And between any 2 girls an odd number of boys sit. देखो जैसे एंड पर गर्ल्स बैठेंगी, कोई भी 2 गर्ल्स, ये कंफर्म है, और 3 गर्ल्स बीच में कहीं बैठेंगी, ये भी कंफर्म, क्योंकि टोटल 5 गर्ल्स हैं। देखो पहली बात तो एनएस, एनएस क्या हुआ, देखो एनएस बच्चों के बैठने के कुल तरीके, तो 15 सीट्स हैं, 15 बच्चे हैं, तो 15 फैक्टोरियल हो गया हमारा एनएस। एनएस कितना हो गया बोलो, 15 फैक्टोरियल, है ना। 15 बच्चे हैं और 15 चेयर्स हैं, तो 15 फैक्टोरियल हमारा हो गया एनएस। अब देखो हमें एनई चाहिए है, एनई है ना। एनएस कितना हो गया बोलो, 15 फैक्टोरियल, 15 बच्चे हैं और 15 ही चेयर है, तो 15 फैक्टोरियल, है ना। अब देखो एनई, एनई का मतलब देखो 5 गर्ल्स हैं, जिनमें से 2 गर्ल्स तो यहां बैठ गई, देखो एंड सीट्स पर। देखो फाइंड द PROBABILITY, किस बात की PROBABILITY निकालनी है, इस बात की PROBABILITY निकालनी है कि एंड सीट पर 2 गर्ल्स बैठे और between any 2 girls and odd number of boys sit, है ना। And between any 2 girls odd number of boys sit, मतलब 2 गर्ल्स के बीच में ऑड नंबर ऑफ बॉयज को बैठना चाहिए। तो देखो 2 गर्ल्स तो यहां बैठी हैं, तो इसका मतलब 3 गर्ल्स बीच में कहीं बैठेंगी, टोटल 5 गर्ल्स हैं। 2 गर्ल्स को एंड सीट्स पर बैठना है, तो 2 गर्ल्स एंड सीट पर बैठे। अब बची हुई 3 गर्ल्स देखो बीच में बैठेंगी, है ना। अब देखो जैसे ही 5 गर्ल्स बैठी तो इनके बीच में ऑड नंबर ऑफ बॉयज बैठना चाहिए। मान लो इन दोनों के बीच में two x plus one boys हैं, इसके बीच में two y plus one boys हैं, ये two z plus one boys हैं, और मान लो two t plus one boys है ना, है ना। इन दोनों के बीच में two x plus one boys हैं, इनके बीच में भी two x plus two y plus one boys हैं, क्योंकि देखो एंड सीट्स पर तो गर्ल्स बैठ गई, बीच में 3 गर्ल्स बैठेंगी।
अब जब ये तीन गर्ल्स बैठेंगी तो हर दो गर्ल्स के बीच में ऑड नंबर ऑफ बॉयज बैठना चाहिए। तो इनके बीच में two x plus one boys, इनके बीच में two y plus one boys, इनके बीच में to Z plus one boys, इनके बीच में to T plus one boys होना चाहिए। अब देखो ये जो बॉयज़ हैं, जैसे two x plus one, two Y plus one, to Z plus one और टू टी प्लस वन, इन बॉयज़ का सम टेन होना चाहिए, क्योंकि टोटल जो बॉयज़ हमारे पास हैं देखो वो टेन बॉयज़ हैं, है ना। तो पहली दो गर्ल्स के बीच में two x plus one boys हैं, फिर two y plus one boys हैं, फिर to Z plus one boys हैं, फिर to T plus one boys हैं। और इन बॉयज़ का जो सम है देखो वो टेन आना चाहिए टोटल सम, ठीक है। देखो ध्यान दो, अब यहां से देखो two x plus two y plus two Z plus two T, देखो ये फोर हो गया तो इधर सिक्स बचेगा, तो x plus y plus z plus T बराबर थ्री बचा, ठीक है। अब हमें यहां से ये देखना है आखिर एक्स वाई जेड टी कितनी वैल्यूज ले सकते हैं। देखो ध्यान दो, जो एक्स है ये जीरो से लेकर के, मतलब यहां पर जो बॉयज का नंबर है, जैसे एक्स जीरो हुआ तो वन बॉयज हो गया, एक्स वन हुआ तो थ्री बॉयज हो गया, एक्स टू हुआ तो कितना हुआ देखो फाइव बॉयज हो गया, एक्स थ्री हुआ तो सेवन बॉयज हो गया। अब मान लो अगर हम एक्स को थ्री लेते हैं तो बॉयज सेवन हो गया, इसके मतलब तीन बॉयज बचे, एक यहाँ होगा, एक यहाँ होगा, एक यहाँ हो गया। तो मतलब एक्स जो है वो जीरो से थ्री जा सकता है, वाई भी जीरो से थ्री जा सकता है, जेड भी जीरो से थ्री जा सकता है और टी भी जीरो से थ्री जा सकता है। हर एक वेरिएबल जीरो से थ्री जा सकता है, ध्यान दो, है ना। तो अब हमें ये देखना है आखिर इसके कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होंगे। तो यहां पर हम direct formula n plus R minus one C R minus one लगा सकते हैं। एन हो गया थ्री, आर हो गया फोर, ठीक है। तो कितना बचा देखो सिक्स सी थ्री बचा। ये हमारा एन ई हो गया, लेकिन ध्यान से अभी देखो ये एन ई नहीं हुआ, अभी इसमें क्या है फिर ध्यान दो, टू गर्ल्स एंड पॉइंट्स पर बैठे हैं, बीच में कहीं थ्री गर्ल्स बैठेंगे, लेकिन वो जैसे बैठे हैं उनके बीच में ऑड नंबर ऑफ बॉयज होना चाहिए। तो बॉयज का सम टेन मान लिया, ठीक। X plus Y plus Z plus T बराबर थ्री हो गया, और हर एक वेरिएबल देखो जीरो से थ्री तक जा सकता है, ध्यान दो, है ना। तो इस इक्वेशन के टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशंस क्या हो गए, n plus R minus one, N हो गया थ्री, आर हो गया फोर, देखो सिक्सटी थ्री। अब देखो क्या है, ये जो टेन बॉयज बैठे हैं ये अपने आप को अरेंज कर सकते हैं। ये जो टेन बॉयज हैं अभी तो हमने क्या किया कि बॉयज़ को सेलेक्ट किया है, बॉयज़ को बैठाना है। तो टेन बॉय जैसे यहाँ पर तीन बैठे, यहाँ पर तीन बैठे, यहाँ पर एक बैठा, यहाँ पर एक बैठा, ऐसा मैंने मान लिया। तो जो तीन तीन बॉयज़ बैठे हैं वो आपस में अरेंज कर सकते हैं, तो उनका अरेंजमेंट हो जाएगा टेन फैक्टोरियल। अच्छा, ये जो फाइव गर्ल्स बैठी हैं, टू गर्ल्स एंड पॉइंट्स पर है, थ्री बीच में है, तो जो फाइव गर्ल्स हैं, तो फाइव गर्ल्स का भी जो टोटल बैठने के वेज हो जाएंगे ये फाइव फैक्टोरियल हो जाएंगे। तो इसका मतलब फाइनली देखो जो एन ई आएगा, एन ई ये हो जाएगा six C three into ten factorial और इंटू फाइव फैक्टोरियल। इस बात पे ध्यान दो, है ना। ये हमारा एन ई हो गया, six C three into ten factorial into five factorial, ये एन ई हो गया। और एन एस देखो ये है, अब PROBABILITY क्या होगा, N E upon N S. PROBABILITY का आंसर क्या होगा बोलो, N E by N S. ये हमारा एन ई है और ये एन एस है, एन ई और एन एस से डिवाइड करेंगे तो हमें PROBABILITY का आंसर मिलेगा। तो अच्छा क्वेश्चन है देखो। अब यहां पर ध्यान रखना हर एक वेरिएबल जीरो से थ्री जा सकता है, क्योंकि देखो अगर एक्स थ्री हुआ तो यहां तीन बॉयज है ना, अगर एक्स थ्री हुआ तो टू एक्स प्लस वन, मतलब देखो यहाँ सेवन बॉयज आ गए, बचे थ्री बॉयज, एक यहाँ बैठ जाएगा, एक यहाँ, एक यहाँ, क्योंकि बीच में ऑड नंबर ऑफ बॉयज बैठना चाहिए, ये बात हम यहाँ पर मान के चल रहे हैं, ठीक है। लिखो बच्चों ध्यान से, अच्छा क्वेश्चन है।